पेश है नई नवेली चकोर जो डान्स करती है जो मौडन है जो स्टाइलेश है जो आजाद गंद की छोरी नहीं बलकि है शेहर की कुड़ी सुने रोडान की चकोर का बदल गया है अंदास लेकिन इस अंदास में ढलने के लिए चकोर यानी मीरा देवस्थले को बदलना पड़ता है अपना रंग रूप सारे राज चकोर के सार लेकिन इसके लिए हम इस सबसे पहले चकोर को बिना मेकप के उनके सेट पर कैच करना होगा पूँ चकोर यानी की आप सब की मीरा तो आज आपने मुझे देखा है लीप के बाद के मेरे इस नए अफतार में पर इस अफतार में मैं आई कैसे इसके लिए हम चलते थोड़े से फ्लैश बैक में साज बहूर बेटियां के साथ मैं करने जा रही हूं सेग्मेंट सोला श्रिंगार और और इसमें हम थोड़े डिटैल में जाएंगे कि मैं मीरा से चकुर कैसे बनती हlor सो आज मैं आपको बताओंगी कि मैं अपने मेक अप में क्या-की यूज करती हूं मेक रिमे कτί कैसे होता है मेरा मेरे बाल किस तरह से बनते हैं और फिर मैं आपके समने चकुर बन किया हूंगी नहीं ये आइस है अच्छुली मेकप सेट करने के लिए आइस बहुत अच्छा होता है आपके अच्छे से सेट हो जाता है मेकप नहीं जाने देता है और फिर दादा को बार-बार महनत नहीं करनी पड़ती मेरे उपड़ तो अच्छुली आइस डारेक्ली नहीं लगाना चाहिए क्योंकि स्किन डिहाइड्रेट हो जाती है बट मेरी बहुत ओईली है तो अच्छ कोई फर्क नहीं पड़ता उसके बाद में Sunscreen is a must and Primer is a must because वो आपके skin के अंदर make-up नहीं जाने देता So में sunscreen लगा लिया है मैंने primer भी लगा लिया है Primer Sunscreen क्योंकि हम जब shoot करते हैं तो बहुत strong lights use होती है तो वैसे भी आपको लगा के रखना चीज़ sunscreen ऐसे अच्छे skin के लिए बोलता है So वो होता है But Primer इसलिए लगाता है So that make-up है वो smoothly एक तो आपके skin के ओपर merge हो आपके skin के अंदर ना जाए जैसे जैसे मेरी acne prone skin है मुझे पिंपल आते तो pores भी आते तो pores के अंदर इंटर हो गया तो skin all damage होती है चेहरे पर eyes, sunscreen और primer लगाने के बाद अब शुरू हुआ चकोर का eye makeup जिसके पहले सबसे पहले उनके आँखों पर base लगाया गया So मेरे जो eye makeup होता है वो हम जिन्जलिंग nude रखते है ज्यादा हम heavy shadow नहीं करते है Max to max socket दे थे थोड़ा साथ so that eye story से defined हो जाया और half liner करते है बस, और कुछ नहीं करते है मेरा eye shadow होता है lack me absolute का हम दूसरे भी use कर लेते हैं कभी-kभी maybelline अगरा या whatever, जो suit करता है but मुझे majorly lack में suit करता है तो मैं lack में use करते हू It's a lot of things depend on the eye makeup उससे आपकी age बढ़ सकती है कम हो सकती है, सारी चीज़ होती है चहरा तो साफ हो गया moisturizing और toning भी हो गई आप शुरू करते हैं असली श्रिंगार यानि चहरे पर रंग लगाने का काम जो करता है यह base जिसे आम भाशा में foundation भी कहा जाता है So, मेरा liner हो चुका है हम क्लिनिक का liner यूज करते है Gel Liner and it's one of the best क्योंकि वो 12 hours वैसा का वैसा रहता है जरा भी smudge नहीं होता जरा भी फेलता नहीं है पहले उने बेज लगा है जो बेज मेरे चहरे पीज होता है वो हलका से लगा से लगा से लगा आइस का शेड नॉमल लाइक बेज उसके उपर हमने अपना मेरे लाकने का न्यूड गोल्डन शेड का हमने आईशाडव लगाया और फिर हमने liner किया और फिर इन्होंने सॉकेट किया आप वो इस सॉकेट को समझ करेंगे सॉकेट से आईज डिफाइन होती है कंसीलर चीक शेड है चीक शेड बोलते इसको क्राइलान का बेज यह यूज करते हैं आपकी स्किन पर पूरा मेकप इवनली लगे इसलिए जो पॉर्स बगेरा होता है या इवन इंकेस टैनिंग हो गई होती है तो यह लगाते है आपकी स्किन पर मेकप अच्छे से पूरा इवन लगे हाँ यह बेस से पहले लगाते है अभी दादा लगा रहे हैं मैक का कंसीलर जो बहुत ही अच्छा है अमस्ट ट्राइ अगर आपको स्पॉट्स है या पिंपल्स है और आप सिफ यह लगावा इसके ओपर हलका सा आपका जो भी फांडेशन घर पे भी लगा लो तो यह बहुत लास्ट करता है स्किन पर यह हटता नहीं और यह बहुत अच्छे से आपकी पूरी स्किन इसे इवन कर dejता है यह जो फस्किन से दाक होता है आप हमेशा अटं कर देता है यह जो कॉरोह पर निरो नअ निगरोल फिल्लाथ धार जगाता है और देखे पैकिंग के से होरी है इसे हैं पैकिंग इनतला एक होता है units आपके कुलिस के वो आपके चोटी में सेट हो और अच्छे से, हाँ, बाल खीचे नहीं और गिरे नहीं लाइक नॉर्मल सागर चोटी होती है, जिसको पूर अच्छे तरह के से चोटी गुन के, रबल लगा के पैक्ट कर देते हैं ताके जब विग सेट हो, तो क्लिप्स अच्छे से बैठे और उनके खुद के ओरिजनल बाल खीचे नहीं और तूटे नहीं तो जैसे कि अब देख सकते है, मेरे चहरे का रंग मेरे गले से अब काला हो गया है, डाक हो गया है, अब दादा बेज लगाएंगे, इन निश्री करती है इनका आदा वक्त मेरे चहरे का ओल, एक्स्ट्रा ओल, ग्लो, यहीं से भटाने में जाता है मेकप और बाल करके, चकुर बनने का, यह प्रसेस में आप बीच-बीच में ऐसे क्लिप्स और ऐसे मेकप के साथ, आदे मेकप के साथ फणी भी लगते हो, तो प्लीज डोंट जज मी, अभी यह क्राइडान का बेज लग रहा है मेरे चहरे पर, दो टोन्स मिक्स होते हैं, क् कि मैं गोरी भी नहीं और सावली भी नहीं बीच की हूँ, तो 26 और 28 टोन यूज होते मेरे उपर, जैसा कि आप सब देख सकते हैं, मेरी पैकिंग हो गई है, बालो की, और मेरे लिए, I think, सबसे इंपोर्टन चीज मेरे, वह है मेरे बाल, तो मैं अपने बालों कोई नुकसा जो बेज के पहले का प्रोसीजर होता है, आई मेक अप और गंसीलिंग और यह सारी चीज़े, वह हम समझ सकते कि 10-15 मिनिट का होता होगा मेरा, उसके बाद 10 मिनिट का बेज होता है, और उसके बाद 5 मिनिट में पावडर और बलश ओन और यह सारी चीज़े लगती है, तो मेरा मेक अप 45 मिनिट में, 45 मिनिट में कम in fact, यह नीग्रो टोन यूज हो रहा है, जो सबसे डाक टोन होता है, सारे बेज में, तो यह टोन यूज हो रहा है, ताकि आपके फेस का जो कट है, जो गाल है, वो थोड़े से अच्छे से शेप में लगे, नाक होती है, तो नाक के जब एक बेज लगाते हैं, तो सब कुछ एक इवन सा लगता है, तो काउंटरिंग इसलिए इंपोर्टन है, तो आपके फेस के फीचर्स हाइलाइट हो, जैसे कि अभी यह पुरा मर्ज कर देंगे और मिक्स कर देंगे, उसके वाद मेरी नोज का एक पर्टिकलर शेप चपड़ी इसलिए और मिक्स कर देंगे, तो आपके ओंगे, तो कि अब्सक्रिदीड दिए पार्टन है, जैसे कि अभी नोज को आपके बिचान, हैं जैसे कि बीचा बेड़ के पार्टन है, तो आपके अक टूलेटले की इसलिसा कि अर्म आपके बैदम, और लग्यर, कि व क्वालिफाइड मेकप आला होता है, एक हाइली क्वालिफाइड है परसन होती है, हुच लोग होते हैं जो उनके नेल्स पर काम कर रहे होते हैं और यह सारी चीज़े बहुत अच्छी अच्छी लिखे थी होना ने विच मेड मी हो फैन फॉर दिस बिकॉस आइल सो परसनली फी कि कोई परफेक्ट नहीं होता हर इंसान सुंदर होता है इंटरनल ही होता है एक्स्टरनल ही होता है क्योंकि हमें आपके सामने दिखना होता है टीवी पर दिखना होता है तो हम इतने फ्लॉस के साथ नहीं दिख सकते हमें थोड़ा सच्छा दिखना चाहिए मेकप का अगला स्टैप होता है चेहरे के फ्लॉस को ठकना भाई इस के लिए तरह तरह की जीद इस्तेमाल की जाती है और चेहरा निखर जाता है अब पाउडर लग रहा है सो मेरी स्किन टाइप के हिसाब से मुझे वाटर बेज सूट नहीं करते जो बेज में पानी होता है जो पानी से बनते है जिनका बेज पानी होता है जैसे डर्मा है या फिर लिक्विड है लिक्विड फाउंडेशन जो होते है तो मैं क्राइलोन प्रिफर करती हूँ विकॉस क्राइलोन का जो बेस होता है वो ओयल बेस से बनता है और में किस्किन ओईली है तो वो चल जाता अपना काम पाउडर इसलिए लगाते हैं सेटिंग पाउडर बोलते हैं ताकि आपके फेस पे जो जो बेस लगाया वो अच्छे से सेट हो जाया और वो हिले ने कुछ लोग पहले start करते है और कुछ लोग पहले base करते है फिर eye makeup करते है और कुछ लोग पहले eye makeup करते हैं, फिर base करते हैं. It depends on the makeup person and depends on the person also, कि किसा prefer करते हैं. मेरा blush on लग रहा है, यह मेरा सबसे favorite color blush on है, Givenchy का. So, yes! यह एक बड़ा हलका सा pink blush on है, और यह बहुत प्यारा सा pink सा tint देते है अपके गाल पर. तुम्हें बताना भूली गे, मेरे eyebrows जो है बड़े सही है. They're very thick, nice eyebrows. So, मेरे को जादा मेहनत नहीं कटनी पड़ती eyebrows पे. मैं बिल्कुल ही नहीं कटनी नहीं कटनी पड़ती इंफैक्ट. मुझे filling नहीं कटनी पड़ती है eyebrows को. मेरा बेज हो गया है, मैंने लिपम लगा लिया है. So, I think I'm done with my makeup. And, अब सिब लिप्स्टिक लगानी बाकी है. So, मैं लगाँगा. So, लिप्स्टिक्स मैं या तो कलर बाक की उस करती हूँ, या फिर मैक की उस करती हूँ. So, I'm ready. चेहरे का makeup और hair की packing के बाद, अब मीरा चेंज करेगी और पहनेगी चकोर वाले कपड़े. हाँ, जैसा के अपने देखा, बहाँ मिनमल से हल्के से जूंके है, बैंगल्स है, क्योंकि बैंगल्स इंपॉर्टन है, और पूरेंग, आजकल हम थोड़ी से fashionable चल रहे हूँ, थोड़ी. सो हमने सोचा है कि हम एथनिक जूल्री वापस trend मिलाए, मतलब अल्रेडी है, विट हम trend मिलाए थोड़ी सी, अपने style की, इसलोए. और मेंने संजर भी लगा दिते हूँ, at the end of the day, जै को हमारी रहे हूँ. अब विग लग रही है. क्या है. हाँ, मैं यह इस तरफ दाल दी है, पर देख लगती है. फिर हम एक्ट्वल पार्टेशन निकालते हैं, जो है. मैं जल्डी से जाती हूँ, अब मुझे बस फुट्वेर पहनना बाकी है. अदर्वाइज, अब क्योंकि बाहर तक्रीम बज गई है, कि शूट स्टार्ट करना है, तो मैं जल्डी से जाती हूँ. अब मुझे बस फुट्वेर पहनना बाकी है, अदर्वाइज, जिससे कि आप सुब देख सकते हैं, मीरा से अब मैं चकॉर बन गी हूँ. चकॉर बनकर मीरा पहुची अपने सेट पर और यहां पर बताया कि कैसे लीप के बाद चकॉर का लुक हो गया है, थोड़ा क्लासी. गाउन तो नहीं बट इंट इंडियन लुक है मेरा, तो हमने वो फील रखा हुआ है, बट जो पैटर्न है वो हमने थोड़ी से वेस्टनाइस की है, जनरली मैं अनारकली स्पहंती थी और हैवी हैवी गौडी गौडी से, चमकी-चमकी वाले, बट थोड़ी ताम के साथ हम थोड़ी क्लास में आगए और इस इस वाट बेरी बेरी. यह जो है मेरी बैंगल है, नॉर्मल औक्सदाइज बैंगल, और यह रहेगा, यह रहेगा. ऐसे बहुत अच्छा केलेक्शन है, जो चतोकी और इंग्स का है. अनुक्मा कुमार, मुंबाई आज तक. मैं हमारी, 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 मैं हमारी झाल, झाल, झाल.